Hello students, Edu Villa Point channel में आपका स्वागत है और आज की worksheet है worksheet नंबर 107। इस worksheet में हम लोग कक्षा चार के हिंदी विषय को जानेंगे और हिंदी में रिमझिम बुक जो है आपकी, उसके पाठ स्वतंत्रता की ओर की चर्चा हम इसमें करेंगे और उस पाठ में आए सर्वनाम शब्दों को हमें इसमें जानना है। तो बच्चों, इससे पहले कि मैं worksheet शुरू करूं, आपको बता देता हूं कि आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा लें ताकि सारे वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। बच्चों, आज हम पाठ स्वतंत्रता की ओर में आई कुछ पंक्तियों को दोबारा पढ़ेंगे। इससे पहले भी हम लोगों ने स्वतंत्रता की ओर पाठ के एक worksheet किया है। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ कहा जा रहा है कि धनी के पिता चरखा रोककर बड़े धीरज से समझाया। धनी के पिता ने चरखा रोककर बड़े धीरज से समझाया। तो चरखा क्या होता है आप जानते हैं। चरखा महात्मा गांधी ने इस पर कहा था कि ये कपड़ा बुनने की मशीन होती है और इसको चला करके इस पर कपड़ा बुना जाता है। तो धनी के पिता भी चरखा चलाते थे। महात्मा गांधी कहते थे कि अपने पहनने लायक कपड़ा खुद ही बुन लिया करो, अंग्रेजों के कपड़ों पर निर्भर मत रहो। तो धनी के पिता ने चरखा रोका और कहा, धीरज से समझाया, बहुत ही संयम से समझाया कि सिर्फ वे लोग जाएंगे जिन्हें महात्मा जी ने खुद चुना है, ठीक है, मैं उन्हीं से बात करूंगा। मतलब दांडी जाने की बात थी और दांडी आप जानते हैं कि महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा करी थी और दांडी यात्रा करने के बाद उन्होंने नमक कानून तोड़ा था। अंग्रेज़ों ने नमक पर जो टैक्स लगा दिया था, तो उस कानून को तोड़ने के लिए महात्मा गांधी जी ने दांडी यात्रा करी थी और उनके साथ कुछ लोग पैदल ही दांडी गए थे। तो उसमें उन्होंने कहा कि दांडी वही लोग जाएंगे जिनको महात्मा जी खुद चुनेंगे। और वो फिर कह रहे हैं कि ठीक है, मैं उन्हीं से बात करूंगा, वह ज़रूर हाँ कहेंगे। मतलब कि वह कहे कि अगर मैं महात्मा जी से बात करूंगा तो वह तुम्हारे लिए भी हाँ कहेंगे। और धनी खड़े होकर बोला, हाँ ये धनी बोला और वहाँ से चल दिया। गांधी जी बड़े व्यस्त थे, गांधी जी व्यस्त रहते थे, उन्हें अकेले पकड़ पाना आसान नहीं था। मतलब कि वे हमेशा लोगों से घिरे रहते थे, कभी भी अकेला नहीं होते थे। तो अकेले में उनसे बात नहीं की जा सकती थी क्योंकि गांधी जी बहुत व्यस्त थे। अब कहा जा रहा है आपके लिए इंस्ट्रक्शन है यहाँ पर कि बच्चों ऊपर गहरे काले अक्षर में लिखे शब्दों पर ध्यान दीजिए और इन वाक्यों में संज्ञा शब्दों का प्रयोग न करके उनके स्थान पर वे, मैं, वह, उन्हें शब्दों का प्रयोग किया गया है।
आप यहाँ देख लीजिए, ये जो डीप कलर में है ये सारे के सारे सर्वनाम शब्द हैं। और सर्वनाम किसे कहते हैं? तो संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। संज्ञा किसे कहते हैं? आपको जरूर याद होगा कि किसी भी नाम को संज्ञा कहा जाता है। अगर किसी शब्द से ऐसा लगे कि वो किसी का नाम है तो वो संज्ञा शब्द होता है। और नाम के बदले में अगर किसी दूसरे शब्द का प्रयोग किया जाता है, जैसे मैं, वह, उन्हें, वे, तो ये सारे शब्द सर्वनाम होते हैं। तो यही कहा जा रहा है यहाँ पर, जो पीला लाइन में ये देख रहे हैं हाईलाइटेड किया गया है, ये वाला जो हाईलाइट है ये सर्वनाम की परिभाषा है। और इसमें आपको बताया गया है कि संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्द सर्वनाम शब्द कहलाते हैं। उदाहरण जैसे मैं, हम, वह, मुझे, आप, तुम, उन्हें आदि। तो ये सारे शब्द किसी नाम के बदला में प्रयोग किए जाते हैं, तो इसलिए ये सारे शब्द क्या हो गए? सर्वनाम हो गए। तो आज की worksheet में हमें सर्वनाम शब्द ही सीखने हैं। चलिए अब पहला प्रश्न है। पहला प्रश्न यह है कि कोष्ठक में दिए गए शब्दों में से उपयुक्त सर्वनाम शब्द चुनकर वाक्य पूरे कीजिए। तो यहाँ जो शब्द दिए गए हैं, यहाँ चार शब्द दिए गए हैं, वे, मैं, तुम, उन्हें। इन्हीं चारों शब्दों को इसमें रखना है, मतलब कि इनकी सही जगह पर इनको रखना है और ये चारों के चारों सर्वनाम शब्द हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ खाली स्थान है और कहा जा रहा है कि दांडी बस या ट्रेन में क्यों नहीं जा सकते। तो इसमें होगा वे, वे दांडी बस या ट्रेन में क्यों नहीं जा सकते, तब ये सेंटेंस पूरा होगा। और इसके बाद है डैश है इतना लंबा नहीं चल पाओगे, तो यहाँ तुम आएगा, तुम इतना लंबा नहीं चल पाओगे, तुम इतना लंबा नहीं चल पाओगे। तो दो हमने वाक्य कर लिया, ये कर लिया, ये कर लिया, अब बचे दो, तो इन दोनों को भी कर लेते हैं। यहाँ डैश है मैं भी आपके साथ, हाँ डैश भी आपके साथ चल रहा है, मतलब चल रहा हूँ, तो इसका मतलब है यहाँ होगा मैं, मैं भी आपके साथ चल रहा हूँ। ओके, तीसरे में भरेंगे मैं। और चौथा है डैश है अकेले पकड़ पाना आसान नहीं है, मतलब उन्हें अकेले पकड़ पाना आसान नहीं है। तो आपने सारे सर्वनाम को इसमें भर दिया और आपकी ये पहली, पहले प्रश्न के उत्तर पूरे हुए। उसके बाद देखिए दूसरा प्रश्न है, और दूसरा प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित वाक्यों में से सर्वनाम शब्द खोजकर अपनी उत्तर पुस्तिका कॉपी में लिखिए। तो यहाँ चलिए हम पढ़ते हैं और जो जो सर्वनाम शब्द होगा उसको मैं गोला लगा दूंगा और आप उसको अपने उत्तर कॉपी में लिखिएगा।
जैसे शीला शबनम की सहेली है, वह मुंबई में रहती है, तो यह शबनम की सहेली के लिए मुंबई शब्द वह शब्द आया है, तो वह मुंबई में रहती है इसलिए सर्वनाम हो गया। उसे समुद्र के किनारे बैठना बहुत अच्छा लगता है, तो उसे जो है ये सर्वनाम शब्द है, उसे समुद्र के किनारे बैठना बहुत अच्छा लगता है। एक दिन उसने, उसने भी सर्वनाम हो गया, माँ से कहा कि मैं तैराकी सीखूंगी। जितने शब्दों पर मैं गोला लगा रहा हूँ, इसको सर्कल कर रहा हूँ, ये सारे के सारे सर्वनाम शब्द हैं, आप इनको लिख लीजिएगा। माँ हंसकर बोली, क्या मैं तुम्हें तैरना, क्या तुम्हें तैरना अच्छा लगता है? वह बोली, वह भी सर्वनाम है, माँ मुझे तैरना इतना पसंद है कि मैं बड़े होकर, यहाँ फिर मैं आ गया, तैराक बनना चाहता हूँ। उसकी बात सुनकर माँ मुस्कुराने लगी। तो ये सारे सर्वनाम शब्द हैं इसमें, वह, उसे, उसने, मैं, वह, मुझे, मैं, उसकी। इन सभी शब्दों को आप अपने कॉपी में लिख लेंगे। अब तीसरा प्रश्न देखते हैं। तीसरा प्रश्न है, नीचे दिए गए वाक्यों में गलती से कुछ ऐसे सर्वनाम शब्दों का प्रयोग हो गया है जो उस वाक्य के लिए सही नहीं है। इन काले गहरे शब्दों की जगह उचित सर्वनाम शब्द का प्रयोग करके वाक्यों को दोबारा लिखिए। तो चलिए देखते हैं क्या क्या गलती हुई है। तो सबसे पहली गलती ये है कि यहाँ पहले नंबर में आप देखिए कि लिखा हुआ है मैंने अच्छा इंसान बनना चाहिए, तो पहले नंबर में मैंने नहीं होगा, यहाँ होगा मुझे। पहले में होगा मुझे अच्छा इंसान बनना चाहिए, इसमें होगा इसके जगह पर। ओके, अब होगा मैंने बहुत अच्छे से चलता हूँ, तो यहाँ ये नहीं होगा, यहाँ होगा मैं, मैं बहुत अच्छे से चलता हूँ। आप इसके आगे मैं लगाइएगा। तुझको और अम्मा यहीं रहेंगे, तो यहाँ भी तुझको नहीं होगा, तुझको के बदला में तुम होगा, तुम और अम्मा यहीं रहोगे। ओके, तुम और अम्मा यहीं रहोगे। और उसके बाद है तुम और बिन्नी सुबह से मुझको पीछे क्यों घूम रहे हो, तो यहाँ मुझको नहीं होगा, मेरे पीछे क्यों घूम रहे हो। तो आपने इसका सुधार कर दिया। और इसी ढंग से ये जितने भी डीप वाले हैं इन सब के जगह पर जो जो रखने हैं उन सारे शब्दों को आप रख देंगे। अब यहाँ है शिक्षक, हाँ, अभिभावकों के लिए संदेश है कि बच्चों को पटाखों के बारे में बताना है और मिलकर प्रण लेना है कि पटाखों को कहिए ना। और ये प्रण आपको ये लेना है, आपको बोलना है कि हम प्रण लेते हैं कि पटाखों का प्रयोग नहीं करेंगे, क्योंकि जब पटाखे जलाए जाते हैं तो इनमें से कई प्रकार के रसायन हवा में घुल जाते हैं और वायु की गुणवत्ता को बिगाड़ देते हैं।
ये रसायन अत्यधिक हानिकारक होते हैं और अल्जाइमर तथा कैंसर जैसी गंभीर बीमारियों का कारण भी बन सकते हैं। हम पटाखों को नहीं जलाकर पर्यावरण को प्रदूषण मुक्त करने में पूरा सहयोग देंगे। और यहाँ फिर देखिए से नो टू क्रैकर्स मतलब पटाखा नहीं चलाएंगे। Be fair don't pollute the air, साफ रहें और हवा को प्रदूषित नहीं करें। तो बच्चों ये थी आपकी worksheet और आपने worksheet पूरी करी, इसके लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट worksheet में। Thank you.